हेलो दोस्तों, मैं Megha balani आप सभी का वेलकम करती हूँ। तो आज का जो हमारा टॉपिक है वो है टेंस, ठीक है। इससे पहले हमने Parts of Sentences कंप्लीट कर लिया और Verb को भी पढ़ लिया। टेंस को हम अब स्टार्ट कर रहे हैं क्योंकि टेंस पढ़ने से पहले हमको पता होना चाहिए कि एक सेंटेंस का स्ट्रक्चर जो है वो किस तरह होता है, किस किस चीज़ का क्या क्या मीनिंग होता है, Subject क्यों यूज़ किया जाता है, कब यूज़ किया जाता है, कैसे यूज़ किया जाता है, वर्ब्स के क्या क्या टाइप होते हैं। इन सभी को समझने के लिए हमने पहले Parts of Sentences को समझा था। आज हम टेंस के बारे में पढ़ेंगे और टेंस को हम बेसिक से पढ़ना स्टार्ट करेंगे। और आज हम सिर्फ टेंस के पूरे स्ट्रक्चर को समझेंगे कि टेंस होता क्या है, कैसे यूज़ होता है, इसके क्या-क्या टाइप्स होते हैं, मतलब एक समरी बनाएंगे। नेक्स्ट वीडियो से हम हमारे टेंस को स्टार्ट करेंगे पढ़ना। तो सबसे पहले टेंस की अगर बात आती है और उसके साथ ये घड़ी दे रखी है, इसका मतलब क्या है? क्या टेंस और टाइम दोनों सेम है? नहीं, टेंस और टाइम दोनों सेम नहीं है। टेंस एक अलग चीज़ है, टाइम एक अलग चीज़ है, दोनों अलग-अलग कंसेप्ट हैं। टाइम में हम क्या बताते हैं, कोई समय जो है वो प्रेजेंट का होता है, पास्ट का होता है, फ्यूचर का होता है। लेकिन टेंस में हम क्या करते हैं, टेंस में हम काम जो है वो ग्रामेटिकल कंसेप्ट के अकॉर्डिंग होता है कि जैसे मान लो आपने बोला कि वह खाना खा रही है, तो यहाँ पर काम हो रहा है, ठीक है। लेकिन अगर मैं बोलूँ कि वह कल जा रही है, तो यहाँ पर बात हो रही है कल के जाने की, फ्यूचर के अकॉर्डिंग। लेकिन जब हम बनाते हैं सेंटेंस तो हम बनाते हैं शी इज़ गोइंग टुमारो, तो यहाँ पर हमने टुमारो ले लिया, लेकिन सेंटेंस कैसे बनाया हमने, हमने बनाया प्रेजेंट के अकॉर्डिंग, और जबकि काम हो रहा था फ्यूचर में। तो टेंस और टाइम दोनों डिफरेंट हैं। टाइम में जो है वो समय की बात होती है, जो समय वर्तमान का होता है उसमें वर्तमान की बात होगी, जो भूतकाल का होगा वो भूतकाल की बात होगी, जो फ्यूचर का होगा फ्यूचर की बात होगी। जबकि टेंस में जो है ग्रामेटिकल कंसेप्ट के अकॉर्डिंग चेंज होता है। तो टेंस जो थे हमने थ्री टाइप के होते हैं, सबको पता है कि टेंस जो है थ्री टाइप के कौन-कौन से होते हैं। पहला होता है Present Tense, जिसमें वर्तमान काल की बात होती है, जो अभी प्रेजेंट में चल रहा है उसके लिए। पास्ट जो भूतकाल से संबंधित होती है, और फ्यूचर जो आने वाला है उससे संबंधित होती है। अब ये तो सब हो गई टाइम बेस पे, इन सभी को हमने टाइम के अकॉर्डिंग बताया कि ये टाइम है। लेकिन ये समय जो है, इस समय में काम कैसे हो रहा है, काम हो गया है, काम होने वाला है, इसको समझने के लिए, इनको डिटेल में समझने के लिए इन सभी के वर्क के अकॉर्डिंग, मतलब काम के हिसाब से इनके पार्ट्स बना दिए और Present Tense के पार्ट बना दिए। क्या? Present simple, present continuous, Present continuous, present perfect और Present Perfect Continuous. अब ये क्या है, कैसे इसमें काम को बताएंगे कि कौन सा काम किससे संबंधित है, तो उसको समझने के लिए हम एक स्टोरी को समझते हैं। अब आप सब में से काफ़ी बच्चों को टेंस बहुत अच्छे से आते होंगे, कुछ बच्चे होंगे जो थोड़ा बहुत समझते होंगे, किसी बच्चों को ये होगा कि मैम हमें तो बेसिक से ही समझना है, तो हम जो है वो बेसिक से समझने वाले हैं कि टेंस आखिर होता क्या है, किस तरह से किस टेंस में क्या काम होता है। तो आज हम रूल्स नहीं पढ़ेंगे, सिर्फ हम टेंस को समझेंगे कि ये जो पूरा टेंस है, प्रेजेंट, पास्ट, फ्यूचर, इन सभी में क्या, किस तरह से कौन सी बात रखी जाती है और वो काम जो है वो किससे संबंधित है, उसके बारे में हम समझेंगे, ताकि आप जब Sentence देखो, वाक्य देखो, तो आपको समझ में आए कि इसमें कौन सा टेंस यूज होगा। यानी रूल्स तो बाद में यूज होंगे, लेकिन पहले आपको ये पहचानना होता है कि वो जो सेंटेंस दे रखा है वो है किस वाक्य का, मतलब किस टेंस का है। तो उसको समझने के लिए हमको टेंस को ओवरऑल समझना पड़ेगा, फिर ही रूल्स लगाएंगे। तो रूल्स तो हम बाद में समझेंगे, पहले हम इन सब की अंडरस्टैंडिंग समझते हैं। तो सबसे पहले Present Simple को समझते हैं कि Present Simple क्या होता है। Present Simple नाम से पता है, सिंपल, जहाँ पर काम जो है वो साधारण बताया जाता है कि वह जाता है, वह खाता है, यह रहता है, हम हंसते हैं, जहाँ प्रेजेंट की बात हो रही है। तो इसको हम एक स्टोरी से कनेक्ट करते हैं क्रिकेट से। क्रिकेट सबने देखा है, सबको पता है और सब क्रिकेट को पसंद भी करते होंगे। तो क्रिकेट की स्टोरी को हम एक कनेक्ट करके बताते हैं कि फर्स्ट एग्जाम्पल मैं ले रही हूँ। फर्स्ट है विराट क्रिकेट खेलते हैं। तो जो विराट कोहली हैं वो क्रिकेट खेलते हैं, अभी खेलते हैं, ठीक है। तो ये प्रेजेंट की बात है, तो इसलिए हमने विराट प्लेस क्रिकेट लिखा। अब इस रूल्स को नहीं समझेंगे कि Verb है क्या लगा रहे हैं, ये जब हम पढ़ेंगे डिटेल में तब हम समझेंगे। तो विराट खेलते हैं, ये प्रेजेंट की बात है। दूसरा टेंस हम देखते हैं Present Continuous Tense. अब Present Continuous Tense क्या होता है, जहां पर काम जो है वो कंटिन्यूअस मतलब लगातार चल रहा है, उसे हम Present Continuous कहते हैं। जैसे काम के संबंध में अगर एग्जाम्पल देखो क्या है, विराट 64 के स्कोर पर बैटिंग कर रहे हैं। तो यहाँ पर विराट क्या कर रहे हैं, बैटिंग कर रहे हैं, मतलब काम जो है वो चल रहा है। अब काम चल रहा है कितने पर, 64 के स्कोर पे खेल रहे हैं, मतलब अभी भी खेल रहे हैं, आउट नहीं हुए। तो ये हो गया हमारा कंटिन्यूअस, मतलब काम जो है वो प्रेजेंट में चल रहा है। तीसरा हम देखते हैं Present Perfect Tense, जहां पर काम जो है वो परफेक्टली प्रेजेंट में खत्म हो गया, मतलब काम शुरू हुआ था प्रेजेंट में और प्रेजेंट में कंप्लीट हो गया। एग्जाम्पल देखो, विराट 125 स्कोर पर कैच आउट हो गए। अब पहले खेल रहे, खेलते थे परफेक्ट में, प्रेजेंट में, सिंपल में वो खेलते थे, फिर कंटिन्यूस में वो खेल रहे थे, 65 पे खेल रहे थे, आउट नहीं हुए थे। अब विराट कोहली आउट हो गए, कितने पे हो गए, 125 स्कोर पर कैच आउट हो गए, मतलब काम अभी प्रेजेंट में हुआ है। तो ये हो गया हमारा Present Perfect, जहां पर काम जो है वो हो चुका है।
तो यहाँ पर काम कंप्लीट हुआ। क्यों, क्या लगाते हैं, कौन सी हेल्पिंग लगाते हैं, ये हम बाद में समझेंगे। अभी सिर्फ समझते हैं क्या स्ट्रक्चर क्या होता है। तो ये हो गया हमारा Present Perfect. नेक्स्ट देखते हैं हम Present Perfect Continuous Tense. अब Present Perfect Continuous Tense में कंफ्यूज हो जाते हैं कि ये परफेक्ट भी दे रखा है, ये कंटिन्यूस भी दे रखा है, तो ये क्या है? परफेक्ट भी है मतलब काम जो है वो परफेक्टली हुआ है और कंटिन्यूसली चल रहा है। क्या ये दोनों हैं? देखो काम जो है वो कंटिन्यूसली चल रहा है, स्टार्ट हुआ था प्रेजेंट में कहीं किसी समय और अभी तक चल रहा है किसी समय में। मैंने बोला किसी समय में, मतलब यहाँ पर जो काम होगा वो किसी समय से चल रहा होगा। यहाँ पर जब भी वाक्य होंगे वो कैसे होंगे, समय से संबंधित होंगे और चल रहे होंगे। जैसे कि विराट सुबह से बैटिंग कर रहा है। अब यहाँ पर विराट सुबह से, ये आपको टाइम दे दिया। अगर ये टाइम नहीं दिया होता और सिर्फ ये लिखा होता विराट बैटिंग कर रहा है, तब ये क्या बन जाता, Present Continuous बन जाता। अभी ये क्या बन रहा है, Present Perfect Continuous. क्यों? क्योंकि इसमें टाइम दे दिया। तो जहां टाइम से रिलेटेड बात हो जाएगी वहां हम Present Perfect Continuous Tense को यूज करेंगे। ठीक है, तो ये हो गए हमारे Present Perfect. तो प्रेजेंट समझ में आ गया कि प्रेजेंट में पहला सिंपल होता है जहां काम कुछ होता है या कुछ किसी के बारे में बताते हैं, ता है, ते है, ती है, इस तरह से होता है। दूसरा हमने समझा Present Continuous, जहां पर काम जो है वो चल रहा है। थर्ड होता है Present Perfect, जहां काम जो है वो प्रेजेंट में अभी अभी हुआ ही होता है। और Present Perfect Continuous में क्या होता है, काम चल रहा होता है किसी समय से। यहाँ पर समय की बात हो रही होगी कि सुबह से, शाम से, रात से, पाँच बजे से, छः बजे से, सात बजे से, आठ बजे से, या फिर किसी टाइम को फाइव, फाइव ओ क्लॉक, इस तरह से आपको समय दे रखा होगा। तो ये हो गया हमारा प्रेजेंट। अब समझते हैं पास्ट को कि पास्ट क्या होता है। तो Past Tense क्या होते हैं, जैसे भूतकाल के संबंध में जो काम हो गया है उसके संबंध में बात की जाती है। इसके भी चार पार्ट बना दिए, past simple, past continuous, past perfect, past perfect continuous. जैसे प्रेजेंट की बात थी वैसे ही इसमें भी रूल्स होंगे, बट यहाँ पर क्या होगा, सारी बातें पास्ट से संबंधित होंगी। कैसे समझते हैं। सबसे पहले Past Simple Tense, जहां पर काम जो है वो हो गया होगा पास्ट में। जैसे मैंने लिखा, मैंने पढ़ा, मैंने सीखा, मैंने दिया, काम दिया हो गया, पास्ट में कंप्लीट हुआ, तो उसमें हम Past Simple का यूज करते हैं। एग्जाम्पल से देखते हैं। अब यहाँ पर हमने क्रिकेट में पहले हमने विराट के बारे में बात की थी जो प्रेजेंट की बात थी। अब क्रिकेट की ही स्टोरी को आगे और कनेक्ट करके देखते हैं कि पहले पास्ट में किसी और खिलाड़ी के बारे में बात करें तो हम सचिन तेंदुलकर की बात करते हैं कि सचिन तेंदुलकर जो थे वो क्रिकेट खेलते थे। तो यहाँ पर सचिन ने अपना बैट विराट को दिया, सचिन ने अपना बैट विराट को दिया। अब यहाँ पर काम जो है दिया, ठीक है, सचिन ने विराट को अपना बैट दिया, काम दिया हो गया, पास्ट का हुआ। तो दिया, लिया, खाया, पिया, लिखा, ये सभी पास्ट से संबंधित होते हैं। तो Sachin gave his bat to Virat, यहाँ पर Verb की सेकंड फॉर्म लगती है और यही एक टेंस, यही एक टेंस है जहाँ पर हम Verb की सेकंड फॉर्म को यूज़ करते हैं। ठीक है, जो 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 बीच बीच में रूल्स समझ में आएंगे वो मैं आपको बता दूंगी, ज़्यादा डिटेल में नहीं समझाऊंगी वरना जो कंसेप्ट समझ रहे हो वो भूल जाओगे। तो अभी सिर्फ कंसेप्ट को समझो कि क्या है टेंस। तो सचिन ने अपना बैट विराट को दिया, यहाँ पर काम जो है वो पास्ट से रिलेटेड है। अब दूसरा देखते हैं Past Continuous Tense, जहाँ पर पास्ट के कंटिन्यूस होने की, मतलब जो काम था वो किसी पास्ट में हो रहा था उसके बारे में बताएंगे, समय नहीं है ना, सिर्फ काम हो रहा था पास्ट में। तो देखो सचिन विराट को ट्रेनिंग दे रहे थे, सचिन विराट को ट्रेनिंग दे रहे थे। अब यहाँ पर सचिन के द्वारा ट्रेनिंग दी जा रही तो दे रहे थे, तो पहचान कैसे करोगे, रहे थे, वहां था रहे हैं, यहाँ है रहे थे। तो जो काम पास्ट का हो गया और कंटिन्यू था उसके बारे में बात हो गई। तो Sachin was giving training to Virat. Next देखते हैं Past Perfect Tense. अब Past Perfect Tense में क्या होगा, पास्ट में कोई काम होगा और परफेक्टली हंड्रेड परसेंट हो गया होगा। अब यहाँ कंफ्यूजन आ जाता है कि मैम Past Simple में भी काम हो रहा है, Past Perfect में भी हो रहा है, लेकिन Past Simple में क्या हुआ होगा कि काम जो था वो अभी ही हुआ ही था, मतलब पास्ट में जस्ट हुआ था। और Past Perfect में होता है कि काम जो हुआ है वो हो चुका है, मतलब उसे हुए काफ़ी समय हो गया है पास्ट में। तो जहाँ चुका था, चुके थे, उस समय हम जो बात करते हैं वो हमारी Past Perfect होती है, जहाँ काम जो है वो बहुत पहले हो चुका होता है। जैसे सचिन विराट को अपना बैट दे चुके थे, इससे पहले जब हमने सिंपल पास्ट में देखा था तो दिया, अब वो उसी समय पास्ट में ही दिया होगा, लेकिन यहाँ पर क्या बोल रहे हैं, दे चुके थे, मतलब बहुत पहले दे चुके थे, उस समय की बात नहीं है, तो पास्ट की बात है जहाँ काम पहले बहुत देर पहले हो गया था। तो Sachin had given his bat to Virat. अब यहाँ पर ये जो है काम है परफेक्ट हो रहा है, पास्ट में हो रहा है, बहुत पहले हो चुका है, उसके बारे में हो रही है। यहाँ Verb की हम किस कौन सी फॉर्म लगाते हैं, थर्ड फॉर्म लगाते हैं। गिव की थर्ड फॉर्म क्या है, गिव गेव गिवन, तो यहाँ Verb की थर्ड फॉर्म लगती है। जितने भी परफेक्ट टेंस होते हैं उन सभी में हम Verb की थर्ड फॉर्म को यूज करते हैं। ठीक है, नेक्स्ट समझते हैं Past Perfect Continuous Tense. अब यहाँ पे भी परफेक्ट कंटिन्यूस आ गया, तो सेम जैसे प्रेजेंट में था वैसे ही होगा, यहाँ पर भी परफेक्ट होगा, कंटिन्यूस होगा, लेकिन वो कंटिन्यूस कैसे होगा, किसी समय के साथ होगा। कैसे, जैसे सचिन विराट को उस दिन सुबह से क्रिकेट समझा रहे थे, मतलब कि सचिन विराट को उस दिन, अब वो किस दिन, आज के दिन की बात नहीं हो रही है, उस दिन, अब उस दिन वो पास्ट के बारे में बात हो रही है, तो उस दिन सुबह से टाइम आ गया, सुबह से क्रिकेट समझा रहे थे। अगर ये सुबह नहीं आता तो फिर ये क्या बन जाता, ये बन जाता हमारा पास्ट।
Past Continuous बन जाता। और अभी इसमें समय दे दिया, इसलिए क्या बन गया, ये Past Perfect Continuous बन गया। तो Sachin has given explaining cricket to Virat since morning that day. अब यहाँ सिंस जब भी हम यूज़ करते हैं present past perfect continuous tense या प्रेजेंट या फ्यूचर की बात करते हैं, तो परफेक्ट कंटिन्यूस में जब हम समय की बात करते हैं तो हम सिंस या फॉर का यूज़ करते हैं। तो सिंस कब यूज़ करते हैं, फॉर कब यूज़ करते हैं, उसको भी थोड़ा सा देख लो। सिंस हम यूज़ करते हैं पॉइंट ऑफ टाइम, जब आपको बिल्कुल निश्चित समय दे रखा होता है उसके लिए यूज़ करते हैं। और फॉर को यूज़ करते हैं हम ड्यूरेशन ऑफ द टाइम, जैसे कि आपने बोला आ, सुबह से, मतलब आपने एक टाइम दे दिया कि सुबह से, और इसमें सिंस का यूज़ करेंगे। मंडे, जैसे आपने एक समय बता दिया तो मंडे क्या हो गया, एक आ, निश्चित समय हो गया। फॉर जैसे दो घंटे से, तीन घंटे से, चार घंटे से, पता नहीं वो कब से स्टार्ट होता। अगर हाँ मैं बोलती पाँच बजे से मैं खेल रही थी, तो पाँच बजे से तो पाँच टाइम दे दिया, एक फिक्स टाइम दे दिया, तब वो हो जाएगा सिंस फाइव ओ क्लॉक। और मैं बोलूँ अगर दो घंटे से खेल रही थी या पाँच घंटे से खेल रही थी, तब हम लिखते हैं फोर। तो सिंस और फोर, सिंस होता है पॉइंट ऑफ टाइम के लिए और फोर होता है ड्यूरेशन ऑफ द टाइम के लिए। तो इस तरह से हमने Past Perfect Continuous को भी समझ लिया। अब समझते हैं फ्यूचर, कि फ्यूचर में क्या होता है। तो Future Tense, जहाँ फ्यूचर की बात होती है, यहाँ पर भी इसके पार्ट्स जो है वो फोर टाइप्स हैं। कौन कौन से, ये भी कौन कौन से, फ्यूचर, जहाँ फ्यूचर से रिलेटेड होगा, Future Simple होगा, कोई काम फ्यूचर में होगा, यहाँ पर गा होगा, गा गे गी, है ना। Future Continuous, जहाँ काम जो है वो कंटिन्यूसली चल रहा होगा, ठीक है। Future Perfect, जहाँ काम परफेक्टली हो गया होगा। क्या बात आ रही है, गा की, मतलब जो काम होने वाला है फ्यूचर में। Future Perfect Continuous, ये भी काम हो रहा होगा, किसी समय से शुरू हुआ होगा और वो कंटिन्यूसली फ्यूचर में भी चल रहा होगा। तो इस तरह से होते हैं। अब इसको फ्यूचर से संबंधित फिर से क्रिकेट से स्टार्ट करते हैं। पहले हमने विराट को लिया था जो प्रेजेंट के थे, सचिन जो पास्ट में खेलते थे। अब फ्यूचर की बात करते हैं तो फ्यूचर के खिलाड़ी कौन है, हमारे शुभमन गिल। अब इनके बारे में बात करते हैं तो फ्यूचर में इनकी बातें होंगी। क्या बातें होंगी, देखो शुभमन गिल भारत के लिए खेलेगा, ये फ्यूचर की बात है कि वो फ्यूचर में भी खेलेंगे भारत के लिए। तो Shubman Gill will play for India. यहाँ हम किसका यूज़ करते हैं, विल और शैल का यूज़ करते हैं, ठीक है। तो इस तरह से फ्यूचर समझ, जहाँ पर कोई काम जो है वो फ्यूचर का होगा। यहाँ पहचान कैसे करोगे, गा गे गी, वाक्य के अंत में इस तरह से आएगा। अब Future Continuous की बात करते हैं तो काम जो है वो फ्यूचर से संबंधित होगा और हो रहा होगा। जैसे शुभमन गिल कल खेल रहा होगा, कल बारिश हो रही होगी। तो आप किसी बात की फ्यूचर के बारे में बात कर रहे हैं तो Shubman Gill will be playing tomorrow, यहाँ फ्यूचर से संबंधित है। रहा होगा, प्रेजेंट में रहा है, पास्ट में रहा था, यहाँ होगा रहा होगा। नेक्स्ट देखते हैं Future Perfect tense. Future perfect में क्या होगा कि काम जो है वो प्रेजेंट का हो सकता है, पास्ट का हो सकता है, जो चल रहा था, स्टार्ट था, लेकिन फ्यूचर में भी वो चल रहा होगा, इसके संबंध में होती है। अब यहाँ देखते हैं, जैसे भारत कल तक ये मैच जीत चुका होगा, हम एक बता रहे हैं कि फ्यूचर की बात कर रहे हैं कि भारत जो है वो मैच जीत चुका होगा, तो India will have won this match tomorrow. यहाँ पर विल हैव का यूज़ किया जाता है और हमें पता है जितने भी परफेक्ट टेंस होते हैं, चाहे वो पास्ट के हों, प्रेजेंट के हों, फ्यूचर के हों, वहाँ पर Verb की क्या लगती है, थर्ड फॉर्म लगती है। तो इस तरह से हमने परफेक्ट को समझ लिया कि काम जो है वो परफेक्टली हो जाएगा फ्यूचर में। नेक्स्ट लास्ट देखते हैं Future Perfect Continuous. लास्ट देखते हैं Future Perfect Continuous Tense. अब Future Perfect Tense में क्या होता है, कंटिन्यूस में परफेक्ट होगा, कंटिन्यूस होगा। अब सभी को पता है क्या होगा, यहाँ पर टाइम होगा, किसी टाइम में हो रहा होगा वो। जैसे अगले साल शुभमन गिल को बैटिंग करते हुए आठ साल हो जाएंगे। यहाँ बात हो रही है कि उसको आठ साल हो जाएंगे, मतलब टाइम आ गया, ठीक है, हो जाएंगे। अगर ये टाइम नहीं होता तो ये क्या हो जाता, ये कंटिन्यूस हो जाता। टाइम दे दिया, एक बता दिया कि इस टाइम से वो यहाँ तक काम हो जाएगा। तो अगले साल next year Shubman Gill will have been batting for eight years. For क्यों यूज़ किया, क्योंकि हमको टाइम जो है वो सिर्फ ड्यूरेशन दिया है। ईयर दे देता कि 2019 से स्टार्ट किया था, 2020 से स्टार्ट किया था, अगर आपको एक स्पेसिफिक ईयर दे देता तब हम यहाँ पे सिंस लगाते, लेकिन हमें सिर्फ ड्यूरेशन दिया है कि आठ साल हो जाएंगे उसे खेलते हुए, मतलब सात साल पहले हो चुके हैं, वो प्रेजेंट के भी थे, पास्ट के भी हैं, और अभी तक वो चल रहे हैं और आगे भी चलेंगे। तो फ्यूचर में काम जो था वो पहले कहीं हो रहा था, लेकिन अभी भी होता रहा होगा, तब हम परफेक्ट कंटिन्यूस टेंस का यूज़ करेंगे। तो इस तरह से हमने टेंस को समझ लिया कि टेंस क्या-क्या है। टेंस है हमारे थ्री थे टाइम के अकॉर्डिंग, उसके बाद हमने उनके पार्ट्स कर दिए तो बन गए ट्वेल्व टेंस। अब ट्वेल्व टेंस को हमने समझ लिया कि किस टेंस में क्या काम होता है, कब क्या करना होता है। रूल्स को हम नेक्स्ट क्लास से समझेंगे कि जब हम Present Simple की बात करेंगे तो हम किस तरह से रूल्स यूज़ करेंगे। अब बेसिक बात ये बताना चाहती हूँ कि हम जो है वो हिंदी से समझेंगे, क्योंकि हमारा जो आ, सोचने का तरीका है वो हिंदी का है। हम कोई भी अगर भाषा हमको सामने वाला अगर बोल रहा होता है तो हम पहले उसको अपनी भाषा में समझने की कोशिश करते हैं कि हिंदी में इसे कैसे समझेंगे। तो हिंदी में समझने के लिए हम टेंस को जो है वो थोड़ा हिंदी में समझेंगे और बेसिक से समझेंगे। बेसिक से फिर हम उसको एडवांस में समझेंगे। पहले हम बेसिक बेसिक समझेंगे जहाँ पर आपको प्रॉब्लम्स आती हैं। तो टेंस की क्लास जो है हम नेक्स्ट स्टार्ट करने वाले हैं, जिसमें हम Present Tense को कवर करेंगे, उसके बाद पास्ट, उसके बाद फ्यूचर, फिर इससे संबंधित हम सारी एक्सरसाइजेस करेंगे जहां आपको कॉन्फिडेंस भी आएगा। एग्जाम में जो आप, आपके टेंस से रिलेटेड क्वेश्चन आते हैं वो गैप फिलिंग में आते हैं, आपको दे देते हैं एरर्स दे देंगे और आपको वहाँ पर आइडेंटिफाई करना होगा कि यहाँ पर करेक्ट क्या आएगा। तो उसको समझने के लिए हमको टेंस को बहुत अच्छे से समझना पड़ेगा। तो आप सब लोग इससे अच्छे से एक अंडरस्टैंडिंग बना के आना, फिर नेक्स्ट वीडियो से आपको पिक्चर क्लियर होना स्टार्ट हो जाएगी। जब भी आपके सामने सेंटेंस आएगा तो आप समझ जाओगे अच्छा इसमें तो ये वाला टेंस यूज़ होगा, रूल्स तो बाद में यूज़ करेंगे, पहले तो समझ में आएगा तभी तो रूल्स लगाओगे। तो इसलिए आज अंडरस्टैंडिंग बिठाई है। नेक्स्ट वीडियो से हम Present Tense को स्टार्ट कर देंगे और उसके बाद पास्ट और उसके बाद फ्यूचर, इस तरह से हम करेंगे और उसके बाद उनकी एक्सरसाइज भी रख देंगे जहां आपका कॉन्फिडेंस बूस्टअप हो जाएगा कि हाँ हमको टेंस अच्छे से आ गया है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। आज का वीडियो आपको कैसा लगा उसके लिए ज़रूर बताइएगा। Thank you for watching, bye bye and take care.